हेलो स्टूडेंट्स, तो आप लोग कैसे हैं? मेरे उम्मीद से आप लोग ठीक ही होंगे। तो चलिए आज हम bihar polytechnic entrance exam के कुछ VVI question करवाने जा रहे हैं। तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा एवं वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो देखिए क्वेश्चन करवाने जा रहे हैं हम फिजिक्स के electricity चैप्टर से, जो कि आप लोग को दो पार्ट करा दिया गया था। ये देखिए पार्ट थ्री वीडियो है। तो ठीक है, हम चलते हैं आज की क्वेश्चन की ओर। देखिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन दिया गया है, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किए थे? बताइए तड़ित चालक का आविष्कार किसने किए थे? ये सब आप लोग पार्ट टू वीडियो देखे हो तो आप लोग को पता होगा, ये क्वेश्चन पार्ट टू से ही लिया गया है। तड़ित चालक का आविष्कार किसने किए थे? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर? ग्राहम बेल ने किए थे, या लॉर्ड लिस्ट ने किए थे, या बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किए थे, या आइंस्टीन ने किए थे? कौन किए थे? तड़ित चालक आविष्कार किसने किए थे? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर? तड़ित चालक का आविष्कार किसने किए थे? ग्राहम बेल किए थे, या लॉर्ड लिस्ट किए थे, या बेंजामिन फ्रैंकलिन किए थे, या आइंस्टीन किए थे? तो चलिए इसका सही आंसर हम बताते हैं। तो तड़ित चालक आविष्कार किसने किए थे? तो तड़ित चालक का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किए थे। ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर सी होगा, तड़ित चालक का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन किए थे। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तड़ित चालक बनाए जाते हैं। बताइए तड़ित चालक बनाए जाते हैं कैसे बनाए जाते हैं? किससे? लोहे के, या तांबे के, या एल्युमिनियम के, या इस्पात के? क्या होगा इसका सही आंसर बताइए आप लोग लाइव सेक्शन में कमेंट कीजिए, क्या होगा इसका सही आंसर? तड़ित चालक बनाए जाते हैं किससे? लोहे से बनाए जाते हैं, या तांबे से, या एल्युमिनियम से, या इस्पात के? किसके होते हैं तड़ित चालक? तो चलिए इसका सही आंसर हम बताते हैं। तड़ित चालक बनाए जाते हैं किससे बनाए जाते हैं? तो तांबे के बनाए जाते हैं। ठीक है, तड़ित चालक तांबे के बनाए जाते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर बी होगा, तांबे। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण निम्नवत होता है, किसके द्वारा होता है? रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किसके द्वारा होता है? इलेक्ट्रोसिस द्वारा, या प्रकाश संश्लेषण द्वारा, या शासन द्वारा, या उत्सर्जन द्वारा? क्या होगा इसका सही आंसर बताइए आप लोग। रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण निम्नवत किसके द्वारा होता है? इलेक्ट्रोसिस द्वारा, या प्रकाश संश्लेषण द्वारा, या शासन द्वारा, या उत्सर्जन द्वारा? तो चलिए इसका सही आंसर हम लोग देखते हैं। तो रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किसके द्वारा होता है? तो इलेक्ट्रोलाइसिस द्वारा होता है। ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर ये होगा। ठीक है, आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण इलेक्ट्रोलाइसिस द्वारा होता है, इसलिए इसका राइट आंसर ये होगा, इलेक्ट्रोलाइसिस द्वारा। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति क्या है? बताइए विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति क्या है? ऑप्शन में दिया गया है डायनेमो है, या ट्रांसफार्मर, या विद्युत मोटर होगा, या इंडिकेटर। क्या होगा? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति कौन सी है? डायनेमो है, या ट्रांसफार्मर है, या विद्युत मोटर है, या इंडिकेटर है? क्या होगा इसका सही आंसर बताइए आप लोग।
ये सब electricity के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति क्या है? डायनेमो है या ट्रांसफार्मर है या विद्युत मोटर है या इंडिकेटर है? तो चलिए इसका सही आंसर हम बता देते हैं। तो देखिए विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति क्या है? वो विद्युत मोटर है, ठीक है। मोटर जो है वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, इसलिए इसका राइट आंसर सी होगा, विद्युत मोटर। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत होता है, क्या होता है? कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? ऑप्शन में देखिए दिया गया है, लघु नाभिकीय रिएक्टर होता है या डायनेमो होता है या विद्युत मोटर होता है या सौर बैटरी होता है। क्या होगा इसका सही आंसर बताइए। क्वेश्चन है कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? ऑप्शन में दिया गया है लघु नाभिकीय रिएक्टर या डायनेमो या विद्युत मोटर या सौर बैटरी। तो चलिए इसका सही आंसर हम बताते हैं। तो देखिए कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? वो सौर बैटरी होता है, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर डी होगा, सौर बैटरी। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइका है, माइका है क्या है? ऊष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक है वो, या ऊष्मा और विद्युत दोनों का चालक है, या ऊष्मा का कुचालक तथा विद्युत का चालक है, या ऊष्मा का चालक तथा विद्युत का कुचालक है, क्या है बताइए। माइका क्या है? ऊष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक है, या ऊष्मा और विद्युत दोनों का चालक है, या ऊष्मा का कुचालक तथा विद्युत का चालक है, या ऊष्मा का चालक तथा विद्युत का कुचालक है। तो चलिए इसका सही आंसर हम बताते हैं। तो माइका क्या है? तो ऊष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक है, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर ये होगा, ऊष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक है। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन से धातु का उपयोग होता है? विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? ऑप्शन में दिया गया है यूरेनियम का होता है, या लोहा का होता है, या तांबा का, या एल्युमिनियम का। क्या होगा इसका सही आंसर? विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है बताइए, क्या होगा इसका सही आंसर? विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? यूरेनियम का होता है, या लोहा का होता है, या तांबा का होता है, या एल्युमिनियम का होता है। तो चलिए इसका सही आंसर हम बताते हैं। तो देखिए विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? तो यूरेनियम का होता है, ठीक है, इसका राइट आंसर ये होगा यूरेनियम। चलिए हम लोग चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः प्रयोग में लाए जाने वाले प्रतिष्ठित ट्यूबलाइट पर निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होता है? बताइए, सामान्यतः प्रयोग में लाए जाने वाले प्रतिष्ठित ट्यूबलाइट पर निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होता है? 220 केल्विन या 273 केल्विन या 6500 केल्विन या 9000 केल्विन। क्या होता है? सामान्यतः प्रयोग में लाए जाने वाले प्रतिष्ठित ट्यूबलाइट पर निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होता है?
दो सौ बीस केल्विन होता है, या दो सौ तिहत्तर केल्विन होता है, या पैंसठ सौ केल्विन होता है, या नौ हज़ार केल्विन होता है। तो चलिए इसका सही आंसर हम लोग देखते हैं। तो सामान्यतः प्रयोग में लाए जाने वाले प्रतिष्ठित ट्यूबलाइट पर निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होता है? तो पैंसठ सौ केल्विन अंकित होता है, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर सी होगा, पैंसठ सौ केल्विन। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वह है क्या है? बताइए। शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है उसमें वो क्या रहती है? ऑप्शन में दिया गया विद्युत ऊर्जा होती है, या नेक्स्ट ऑप्शन में दिया गया रासायनिक ऊर्जा होती है, या उष्मीय ऊर्जा होती है, या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होता है? शुष्क सेल में संग्रहित ऊर्जा कौन सी होती है? बताइए शुष्क सेल में कौन सी संग्रहित ऊर्जा होती है? विद्युत ऊर्जा होती है, या रासायनिक ऊर्जा होती है, या उष्मीय ऊर्जा होती है, या इनमें से कोई नहीं। तो चलिए इसका सही आंसर हम लोग देखते हैं। तो देखिए शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वो कौन सी रहती है? तो रहती है रासायनिक ऊर्जा, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर बी होगा, रासायनिक ऊर्जा रहता है शुष्क सेल में ऊर्जा संग्रहित रासायनिक ऊर्जा, इसलिए इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन की जितनी ऊर्जा प्राप्त होती है उसे क्या कहते हैं? बताइए। एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन की जितनी ऊर्जा प्राप्त करती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? एक जूल कहेंगे, या एक इलेक्ट्रॉन कहते हैं, या एक अर्ग कहते हैं, या एक वाट कहते हैं? बताइए। एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन की जितनी ऊर्जा प्राप्त होती है उसे क्या कहते हैं? तो क्या होगा इसका सही आंसर बताइए। तो चलिए इसका सही आंसर हम बताते हैं। तो एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन की जितनी ऊर्जा प्राप्त होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर बी होगा, एक इलेक्ट्रॉन उसको बोलेंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किरचॉफ का धारा नियम आधारित है, बताइए। किरचॉफ का धारा नियम किस पे आधारित है? ऊर्जा संरक्षण द्वारा पे, या ऊर्जा संरक्षण द्रव्यमान संरक्षण पे, या संवेग संरक्षण पे, या इनमें से कोई नहीं। किरचॉफ का धारा नियम किस पे आधारित है? क्या होगा इसका सही आंसर आप लोग बताइए। बताइए किरचॉफ का धारा नियम किस पे आधारित है? ऊर्जा संरक्षण द्वारा संरक्षण पे, या द्रव्यमान संरक्षण पे, या संवेग संरक्षण पे, या इनमें से कोई नहीं। तो चलिए इसका सही आंसर हम लोग देखते हैं। तो किरचॉफ का धारा नियम किस पे आधारित है? तो किरचॉफ का धारा नियम ऊर्जा संरक्षण पे आधारित है, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर ये होगा, किरचॉफ का धारा नियम किस पे आधारित है? तो ऊर्जा संरक्षण पे, ठीक है। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं, बताइए ट्रांसफार्मर प्रयुक्त किस लिए किया जाता है? ट्रांसफार्मर को किस लिए प्रयुक्त किया जाता है? एसी को डीसी में बदलने के लिए, या डीसी को एसी में बदलने के लिए, या डीसी वोल्टेज को उच्च करने में, या एसी वोल्टेज को नियंत्रित करने में? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। ट्रांसफार्मर को प्रयुक्त किस लिए किया जाता है? एसी को डीसी में चेंज करने के लिए, या डीसी को एसी में चेंज करने के लिए, या डीसी वोल्टेज को हाई करने के लिए, या एसी वोल्टेज को नॉर्मल करने के लिए? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। तो चलिए इसका सही आंसर हम लोग देखते हैं। तो ट्रांसफार्मर प्रयुक्त किस लिए होता है? तो ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है एसी वोल्टेज को नियंत्रित करने के लिए, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर डी होगा, नियंत्रित करने के लिए होता है एसी वोल्टेज को। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेष प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? बताइए विशेष प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? आप लोग को ये बताया गया क्वेश्चन है, आप लोग पिछले वाले Lecture देखे होंगे तो आप लोग को पता होगा ये आंसर क्या होगा। विशेष प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम मीटर होता है, या ओम होगा, या ओम प्रति मीटर होता है, या कुलाम होगा, क्या होगा बताइए आप लोग। इसका आंसर आप लोग को ही कमेंट में बताना होगा, इसका आंसर हम आज नहीं बताएंगे, ठीक है। ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, आप लोग को ये सब बताया गया है। विशेष प्रतिरोध का ऐसा मात्रा क्या होता है, ये आप लोग का होमवर्क है, बताइए आप लोग कमेंट में इसका क्या होगा सही आंसर। विशेष प्रतिरोध का ऐसा मात्रा क्या होता है? ओम मीटर होता है, या ओम होता है, या ओम प्रति मीटर होता है, या कुलाम होता है? तो ठीक है, आप लोग इसका आंसर कमेंट में दे दीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग चल रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली के पंखों की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन कौन सा है? बताइए बिजली के पंखे को गति बदलने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं पंखा को कम तेज करने के लिए? ऑप्शन में दिया गया है एम्पलीफायर को, या रेगुलेटर को, या स्विच को, या रेक्टिफायर को, किसका उपयोग करते हैं बताइए आप लोग। इसका क्या होगा सही आंसर बताइए लाइव सेक्शन में क्या होगा। बिजली के पंखे को हम लोग गति को बदलने के लिए प्रयुक्त साधन कौन सा है? हम लोग एम्पलीफायर से उसको गति बदलते हैं, या रेगुलेटर से, या स्विच से, या रेक्टिफायर से? क्या होगा इसका सही आंसर बताइए। देखिए इसका सही आंसर क्या होगा। बिजली के पंखे को गति बदलने के लिए कौन सा प्रयुक्त साधन है? तो हम लोग करते हैं किससे? रेगुलेटर से करते हैं, ठीक है। देखिए ऐसा रहता है फिगर रेगुलेटर, आप लोग पंखा को कम तेज करते हो तो आप लोग जानते होंगे। तो बिजली के पंखे को गति बदलने के लिए कौन सा प्रयुक्त साधन है? तो रेगुलेटर है, ठीक है। इसका राइट आंसर बी होगा, रेगुलेटर से हम लोग फैन को कम तेज करते हैं, उसको गति बदलते हैं, ठीक है। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप निम्न की बनी होती है, किसकी बनी होती है बताइए। एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप निम्न में से किसकी बनी होती है? ऑप्शन में दिया गया है कैल्शियम की बनी होती है या कार्बन की बनी होती है या सिलिकॉन की या नर्म लोहा की, किसकी बनी होती है? एकीकृत एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप निम्न की बनी होती है, किसकी बनी होती है? कैल्शियम की बनी होती है या कार्बन की बनी होती है या सिलिकॉन की बनी होती है या नर्म लोहा की? बताइए आप लोग क्या होगा इसका सही आंसर। तो चलिए इसका सही आंसर हम बताते हैं। एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप किसकी बनी होती है? तो बनी होती है सिलिकॉन की, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर सी होगा, सिलिकॉन की बनी होती है। एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप सिलिकॉन की बनी होती है, इसलिए इसका राइट आंसर सी होगा, सिलिकॉन। चलिए हम लोग चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए लास्ट क्वेश्चन है, लेंज का नियम है, बताइए लेंज का नियम क्या है? धर्मा संरक्षण नियम है या ऊर्जा संरक्षण नियम या संवेग संरक्षण नियम या द्रव्यमान एवं संरक्षण का नियम? बताइए लेंज का नियम किस पे आधारित है? क्या होगा इसका सही आंसर? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। लेंज का नियम किस पे आधारित है? धर्मा संरक्षण के नियम पे या ऊर्जा संरक्षण के नियम पे या संवेग संरक्षण का नियम पे या द्रव्यमान एवं संरक्षण के नियम पे? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। तो चलिए इसका सही आंसर हम लोग देखते हैं। तो लेंज का नियम किस पे आधारित है? तो लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है, इसका राइट आंसर बी होगा। लेंज का नियम है ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित। तो ठीक है स्टूडेंट्स, बस आज के लिए इतना ही। अगर आप लोग अभी तक टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुए तो ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा। और अगर आप लोग इसके पहले वाले वीडियो पार्ट वन एवं पार्ट टू नहीं देखे हो तो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं, तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, बस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट डे मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।